हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और आप सबको आसानी से बताने वाला हूं पूर्णांक। ओके, आप सबको क्लियरली पूर्णांक दिख भी रहा होगा और इसे इंग्लिश में कहते हैं इंटीजर्स। ओके गाइज, मैंने यहाँ पर क्या आसानी से लिख रखा है, गौर कीजिए। आप सबको क्लियरली दिख रहा होगा ऋणात्मक संख्या तथा धनात्मक संख्या साथ ही शून्य के संग्रह को पूर्णांक कहते हैं। यहाँ पर आपको परिभाषा बिल्कुल समझ नहीं आया होगा तो यहाँ पर आप आसानी से गौर कीजिए। जैसे मैं आपको क्या दिख रहा है, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six और जीरो। गाइज यहाँ पर परिभाषा आसानी से मैंने क्या कहा है अभी कि ऋणात्मक संख्या तथा धनात्मक संख्या, यहाँ पर आप आसानी से देख पा रहे हैं माइनस एक, माइनस दो, माइनस थ्री, माइनस चार, मतलब हिंदी इंग्लिश दोनों लपेट रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो संख्या आपको दिख रहे हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ये हमारे जो भी माइनस में है, जो भी घटाव के चिन्ह यहाँ पर जिनके आगे लगा हुआ है, ये सभी हमारे क्या है, ये ऋणात्मक संख्या है, ठीक है। और इसके बाद धनात्मक संख्या, यानी यहाँ पर आपको जो दिख रहे हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस जाते जाते अनंत तक, इसके आगे और भी आप ले सकते हैं और इसके आगे भी आप और कुछ ले सकते हैं। और साथ ही शून्य, ये जो शून्य बीच में दिख रहा है ना, ये सभी के संग्रह, यहाँ पर ये जो आपके सामने संग्रह दिख रहा है, यहाँ पर आप गौर कीजिए, ये जो आपके सामने संग्रह दिख रहा है, यही संग्रह हमारा पूर्णांक कहलाता है। भाई साहब आपको ये चीज़ ख्याल रखना है कि ये सब क्या है, ये हमारे ऋणात्मक संख्या है। ऋणात्मक संख्या इसलिए है क्योंकि इनके आगे, इनके आगे क्या लगा हुआ है, घटाव का चिन्ह लगा हुआ है, इसलिए ये क्या है, ऋणात्मक संख्या। और इनके आगे क्या आप देख पा रहे हैं, कुछ लगा हुआ है, ये हमारे धनात्मक पूर्णांक है, यानी धनात्मक संख्या है। गाइज ये हमारे ऋणात्मक संख्या है, ये हमारे धनात्मक संख्या है और ये हमारा जीरो है। ये सभी समूह, ये सभी समूह, ये सभी संग्रह हमारा क्या कहलाएगा, पूर्णांक। तो पूर्णांक के बारे में आपको यहाँ तक क्लियर रहा कि नहीं रहा? अगर आपको पूर्णांक के बारे में क्लियर रहा होगा तो यहाँ पर एक छोटा सा बात सुन लीजिएगा। गाइज यहाँ पर आसानी से आप देख पा रहे हैं कि ये जो घटाव का चिन्ह जिनके आगे लगा हुआ है, ये हमारे क्या है, ऋणात्मक संख्या है। लेकिन गाइज इन्हीं को हम कहते हैं ऋणात्मक पूर्णांक और इनके आगे क्या है, कुछ भी नहीं है, तो ये हमारे क्या है, धनात्मक पूर्णांक। और जीरो आपसे अगर पूछा जा सकता है कि जीरो क्या है, तो ये जीरो ना ही ऋणात्मक पूर्णांक है और ना ही धनात्मक पूर्णांक है, केवल और केवल ये पूर्णांक है। तो इसे मैंने आसानी से लिख रखा है परिभाषा में, ये आप देख सकते हैं। धनात्मक पूर्णांक यहाँ पर देख सकते हैं एग्जाम्पल में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ जाते जाते इन्फिनिट तक, यानी इसके आगे और भी आप लिख सकते हैं, नौ के आगे दस बारह दस ग्यारह बारह और ले सकते हैं। तो धनात्मक पूर्णांक जिसे इंग्लिश में कहते हैं पॉजिटिव इंटीजर्स, तो यहाँ पर आप आसानी से समझ गए होंगे। धनात्मक पूर्णांक आ गया, तो अब यहाँ पर ऋणात्मक पूर्णांक भी मैंने लिख रखा है, आसानी से आप देख सकते हैं minus one minus two minus three minus four minus five five minus six और ज़्यादा ज़्यादा इन्फिनिट अनंत तक, ठीक है। तो ये भी हमारा क्या है, ये ऋणात्मक पूर्णांक है। और इसके बाद आप देख सकते हैं मैंने आसानी से लिख रखा है कि जीरो ना ही ऋणात्मक पूर्णांक है और ना ही धनात्मक पूर्णांक, ये हमारा केवल और केवल पूर्णांक है। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से पूर्णांक के बारे में क्लियर रहा होगा। अगर आपको पूर्णांक समझ में आ गया हो तो भाई साहब हम आपसे एक लाइक चाहते हैं, एक लाइक कर दीजिए और बस इतना ही हम चाहते हैं। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए।